हेलो फ्रेंड्स मैं आरती, आप सभी का बहुत बहुत सागत करती हूँ फ्रेंड्स आज का जो वीडियो है वो एक स्पेसल वीडियो है आपके डिमांड के उपर आप लोगोंने कमेंट्स किया था वार्टसप पे मैसेज भिजा था कि कम्प्यूटर के उपर एक वीडियो बनाया का है क्योंकि आपके इसमें कम्प्यूटर से भी कोश्चन्स हैं कम्प्यूटर भी है आपके कोड 502 में तो आज का जो वीडियो है वो 502 का ही है और सिर्फ इसमें कम्प्यूटर के ही कोश्चन्स है हमने इकठे किये चलिया यह दे प्रियोक करने के लिए और फिर निर्देश के द्वारा प्रसंसकरण होता है और अंत्वे परणाम देता है यानि जैसे आप परिस्कृत आकड़े जो होते हैं या अकड़े जब एकत्रित किये जाते हैं तो कवार के ढेर के समान आभिबस्थीत रूप से कंप्यूटर में वि तो वो आपको मिल जाते हैं आधियम और सिक्षन प्रक्रिया में आप ICT आधारित आकलन का प्रयोग किस प्रकार कर सकते हैं अब आपको बताना है कि अधियम और सिक्षन प्रक्रिया में जो ICT आधारित आकलन होता है उसका यूज उसका प्रयोग किस प्रकार किया जाता है तो चलिए इसका एंसर देख लेते हैं, ICT उपकरण, प्रक्रिया, आधारित तथा प्रतिफल आधारित दोनों प्रकार के आकलन में सक्षम है, उदारण के रूप में आप एक उदार उपकरण E-Portfolio है, जो सरलतावा सिगृता से विद्यार्थियों का आकलन कर सकता है, तो दिखी जो ICT उपकर होता है, अधियम आधारी तो प्रतिफल आधारी थे, यानि कि पढ़ाते वक्त छात पढ़ रहे होते हैं तब के लिए और जब चात पढ़ चुके होते हैं तब दोनों में इसका यूज होता है, e-portfolio क्या है, तो e-portfolio को दूसरे नाम से भी जाना जाता है इसको आप Online portfolio या Digital portfolio भी कहा जाता है e-portfolio के अंतरगत Multimedia य modular material चीज़े होती है, फाइल है, messenger है, e-mails है, यह सब चीज़े इसके अंतरगत आती है ICT उपकरणों के बिभिन रूपों के संचेप में चर्चा कीजी या है ICT की जो यो रूप होते हैं उनकी जो रूप होते हं उनकी आपे चर्चा करन इचानुा में विभिन प्रोड़्यों के उपकरण का 1 set होता है। समझ के विक अदर प्रोड़्यों महानय सक्ति होती है। इस सेइटा में महांन सक्राइब करने के थे लिए उनको विक्षित करने के लिए इस सेट का प्रोड़ियों किया जाता है जो उपकरण होते हैं ICT के, ICT के उपकरण एक मात प्रद्योकी नहीं है बलके इसमें hardware, software, multimedia delivery system सबका समागम होता है यानि कौन-कौन से इसके अंतरगत उपकरण होते हैं ICT उपकरणों को इन चार सेडियों में बाट सकते हैं से पहला informative इनको अपना अलग से भी ध्यान रखिएगा कि जहोड़ी नहीं है कि सब ICT के उपकरण ही पूछे हो सकता है कि इन फॉर्मेटिव क्या होता है ठीक है जो भी इसके उपकरण उनको अलग से भी पूछ सकता है या पिर आपजेक्टिव टाइक में कि ICT क्या क्या है अब वो सुचना है कौन कौन सी है चलिए देख लेते हैं जैसे उपकरण को इक उधारन हो गया इन फॉर्मेटिव उपकरण का उधारन आपका हो गया जैसे मल्टी मीडिया और वर्ड वाइर और बेवादी होते हैं ठीक है अब एक सिच्वेटिंग उपकरण ले रहते ह है माल लीजिए हमको मानो रख्त परिवांतंत पढ़ना है इसे यूटूब वीडियो क्लिपिंग वीडियो डीवीडी आधिके माध्यम से बच्चों को जीवन भर के लिए समझा सकते हैं ठीक है जैसे आप इसके बारे में सर्च करना चाहरे हैं आपको कोई एक जिसके द्वारा स्वयम का बेव पेज बनाया जा सकता है यानि बेव आथरिंग क्या होता है यह भी एक कोश्चन्स आपका है तो जिसके द्वारा स्वयम का बेव पेज बनाना ही बेव आथरिंग कहलाता है आथरिंग का मतलब वह अथर यह नहीं लिखना तो आप उसमें क जो बनते हैं जेर्नली बनाये जाते है वो बेवाथरिंग के अंतरगत ही आते हैं जहां be जो राइटर होता होता यह अपनी cherry वहाँ पर लिगता है ठीकर कि आए सीटी के उपकर्णु में तो कौन कौन से हैं शेक आप का गये जैसे र Verfश है टेली वीजन है कंप्यूटर है नेटवर्क है हार्डवेर साफ्टवेर मसीन है जथा इन प्रद्योक्यों से संबंदित सेवाएं जैसे इमेल वाटसाब वीडियो कांफेशिंग आधि आई सीटी से उपकरण है तो यह इंपोर्टेंट आपका कोश्चन एक बन जाता है फ्रेंड के आई सीट पूटफोलियो जो होता उसके अंतरगत आती हैं नेश कोश्चन कंप्यूटर के कुछ प्रयोग की चर्चा करें कंप्यूटर के क्या क्या प्रयोग हो सकते हैं ठीक है ना जैसे जटिल अगणती और सांकी गणना के लिए हम लोग का हमारा गणित का काम बर्क होता है अगर ह और अधिन दुकान रस्त्रा आध में तो देखिए आप इसको बढ़ा करने के लिए अलग लिग दीजे बिल कहां बनता है दुकानों में बनता है अपिल बनाने के काम में आता है आप फस्ट कर लिजे सेकंड कर दीजे कि आफिस के सभी जो वर्क होते हैं कंप्यूटर के मा बरक्षन आद के लिए भी अप्रघ्टर का प्रिण या जाता जं़री साही काम होगए। और यह जो प्रियोंग के लिए चल यह सहां मौसरम की जानकारी की यहां अपर ने जिन सकते हैं। यह पर वस्कुल करने मैं बड़ते को डिर खेसे जाते हैं। नेट्स कोश्टन ले लेते बेम 2.0 क्या है तो देखिए पोस्टल तंत्र से सूचना पहुचाना काफी समय को बरबाद करता है जबकि ICT उकरण सेकंड में चीजों को संप्रेशित कर देता है पोस्टल तंत्र यानि पोस्ट आपी से लेटर रोटर की माध्यम से पोस्ट कार्ड के माध्यम से किसी पहले लेटर जो चला करते थे तो उनके माध्यम से अपनी सूचना को अपने मैसेज को पहुचाना जो होता है क्योंकि बहुत टाइम उसमें लगता है समय की बरबादी हो जो ICT उक्रण हो गया यानि email के माध्यम से message के माध्यम से email में जो जिसे Gmail याहू हो गया इनके माध्यम से ठीक है तो बेब 2.0 कैंट आपके लिख देना है बस एकी पोस्ट और इसके माध्यम से सूचना अपने मैसेज्ज को सूचना को पहुचाने में टाइम की बरवादी होती है जबकि ICT उप्रण के माद्यम से हम अपने मैसेज को अपने संदेज को सेकंड में पहुचा देते हैं पहुचाने वाले के पास और इसके जो माद्यम कौन कौन से हैं वो आपको लिख देना है एमेल है, वीडियो काफरेसिंग है चैट है, चैट में भी आपको दाहर लिख दे भाट सब हो गया, मेसेंजर है ऐसे इस तरह से एक्स्प्रेइन कर दीजे आप इसको नेश कुशन ले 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 थे कंप्यूटर के कार्यात्मक फंक्शनल यूनिट जो होती है इकाई या क्या है कार्यात्मक इकाई चैट की जाती है जो आपको बता के आ रहे हैं उनसे आप information कैसे इकठा करेंगे सोचना कैसे इकत्रित करेंगे चले इस cancer देख लेते हैं तो देखिए ICT के उपकरण, श्रब, द्रिश या द्रिश स्रब या तीन उप्रकार के हो सकते हैं जैसे आपे शिक्षक सहायक जो सामगरी होती है उसके तीन उपकरण होते हैं शिक्षक सहायक जो सामगरी होती हो तीन तरह की होती है श्रब होती है द्रिश होती है द्रिश स्रब होती है ठीक है यानि श्रब उपकरण पहला हो गया द्रिश उपकरण दूसरा हो गया और फिर इन दोनों को मिला के द्रिश श्रब या श्रब द्रिश आप कुछ भी लिख दीजे इन दोनों को मिला के तीसरा उपकरण बन जाता ही आपके सेक्षिन जो सिक्षक शार्ण सामगरी होती है उसक महान सकती होती जो ज़स्ट अभी हम देखके आ रहे हैं सूचना जो होती विविन संसाधनों से एकत्रित करते हैं इसे पाट पुष्टके हो गई पत्रिका हो गई संदर पुष्टके हो गई जन्नल नालेश को जुबुके होती हैं कक्षा नोट्स हो गए हैं अन्ने साधन से परन्तु एकत्तित सामगरी को कक्षा में प्रस्थित करने योग बनाने हैं तो अधिक संसाधन और समय केवा सकता होती है जो हमारे पास समय अपलद नहीं होती है क्योंकि जयादा समय नहीं होते हैं और कभी-कभी आप सोचते हैं कि हमारा पार्ट व्यापक नहीं है, पुने विद्यार्तियों की पहुँच सीधे उस सूचन तक नहीं हो पाती है, जिस तक हमारी पहुँच है, परन्त ICT उकर्णों ने इस दूरी को कम कर दिया है, और ना केवल विद्यार्ति द्वारा अरजन संभो किया है, बल कि कक्षा में उसकी परस पर बातने को भी बढ़ावा मिला है, यानि ICT एक ऐसा उकर्ण है कि आप किसी चीज़ को सर्च करना चाहरे हैं, कोई ऐसा कोश्चन है जिस आपके मन में है और आप आडिया तो टीचर से पूछ रहे हैं, जानना चाहरे हैं, कभी विद्यार्थियों, जिन में सारेरिक तथा मांसिक रूप से चुनोती पून विद्यार्थि वी सामिल है, कि आधिगम आउसरों के निर्माण की भी छमता होती है, यानि ICT की जो उपकरण है, वो सभी के लिए विस्ट है, चाहे हो किसी भी तरह की विद्यार्थि क्यो ना ह हो computer elemento कितने प्रकार के होते हैं चर्चा करें अब बताना है कि मिंद्र को ङयार कार के वर्गित और मुबाइल के तरह और कक्षा में अधिगम कार है तो बिभिन प्रकार की कंप्यूटर का वर्णन नीची किया गया है तो चलिया देख रहते कौनकौन से computer होते हैं फर्स्ट ले लेते हैं का Micro Computer Micro Computer गति या storage शम्ता में Perspectering के अगर फिर exaggeration revised storage की बात करें कि और अधिक रखने की बात करें सबसे ज्यादा ус डैसे ति कर माइक्रो प्रोसेसर चिफ से बनाये गए थे ब्यक्तिकत कम्प्यूटर जो PC जिसको हम कहते हैं कि सबसे सामान एप्लिकेशन इस वर्ग की है यानि इस वर्ग के अंतरगत PC जिसे हम परसनल कम्प्यूटर कहते हैं इस वर्ग के अंतरगत आता है PC में कई इन्पूट था आउटपूट यंतर होते हैं ये इन्पूट और आउटपूट यंतर जो है आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है ठीक है ना तो इसे आप ज़रूर देखेगा एक कोशन इसमें है भी और एट बिट चिप की संसोधित कि इसमें 16 बिट था 32 बिट चिप है यानि देखिए जो इसमें चिप लगी होती चिप आपका होगा यहाँ पर ये रॉंग है तो इसमें पहले एट बिट चिप हुआ करता था एट चे बढ़ा कर इसको 16 बिट कर दिया गया इसमें अधिक भंडारन की शमता होती ज्यादा से ज्यादा से ज्यादा स्टोरिश किया जा सकता है अधिक गति से कार करता यह फास्ट भी होता है यह जिसके माइक्रो कंप्यूटर का अपोजित होता है मिनी कंप्यूटर बहु उप्भोकता तंत्र में प्रयोग के जाते हैं और जहां विभीन उप्भोकता एक ही समय पर कार कर सकते हैं आफिस वगरे के लिए आफिस में क्या होता है बहुत साई संस्थाने होती इंस्ट्यूट होती वहाँ पर बहुत साई चोटे कंप्यूटर रखे होते हैं मात्रा में आकडो को फ्रोसेश करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं और इनका प्रयोग लोकल एरिया नेटवर्क याणि एल एयन जो होता है उसमें सर्वर की तरह किया जाता है और जो यह mini computer आपका होता है, जैसे generally आप देखते हैं, कहाँ पे देखते हैं, railway बगएरे में आप देखते हैं, बड़ी बड़ी जो institute होती हैं, खास्तों पर आप news बगएरे देखते हैं, वहाँ पे भी कभी कुछ news दिखाते हैं, बहुत सारी जो computer होते हैं, एक साथ रखे होत हैं, ठीक है नहीं, storage की शमता में अधिक बड़े होते हैं, और यह बहुत अधिक गती से कार करते हैं, mainframe भी, और बहुत अधिक भंडारन की शमता रखते हैं, किसे mini computer से भी, जो आपका first जो computer था, वो आपका कम शमता रखने वाला था, फिर जो mini computer आया, उससे ज्यादा कारभार समाल सकते हैं, इनका उपयोग अक्सर जो केंदी database के लिए बड़े संस्थानों जैसे bank, बीमा, रक्षा तथा अंसंस्थाओं के लिए किया जाता है, तो mainframe का उपयोग किन संस्थाओं में किया जाता है, objective type के question बन सकता है, तो bank में बीमा, रक्षा तथा अंसंस्थ जो भारत का सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा सुपर कंप्यूटर है, कि यह भी question आपका हो सकता है, कि भारत का सबसे तेज कंप्यूटर में कौन सा कंप्यूटर आता है, तो सुपर कंप्यूटर आता है, अन कंप्यूटर के मुकाबले, इनकी बहुत अधिक प्रोसेसिंग होती है इनकी मल्टी प्रोसेसिंग भी बहुत जादा होती है और एक बिद जिसके द्वारा सुपर कम्प्यूटर का निर्माण किया जाता है वह सैक्डो माइक्रो प्रोसेजर को मिला कर ठी किया ना और सुपर कम्प्यूटरों का मुख उपयोग मौसम का हाल जानने जो ना अविया और विज्यांध हका निकिकेशकर्ण सेट्र में बिच्या बहुक्ण का प्रयोक तो छुपर कम्प्योंट में घयान अविव्य का देखा था कि मीश्था सब्सक्रों में बंप्णीstart के तो इस प्रकार के उपकरनों के एक विसेस्ता यह है कि लोगों के समुहों के बीच लगा तार बारताला विसेब बस चीतत ध्वन को पहुंचाया जाता है बेब 2.0 यानि मैसेज को भीजना जैसे आपका जीमेल वगरे हो गया मैसेंजर हो गया वाटसप हो गया जहां से आप करते हैं वीडियो कान फ्रेशिंग करते हैं यह आपका बेब 2.0 कंतर गाता आता है अभी जश्ट हम पढ़ चुके हैं तो इसके जो मुख की विसेस्ता क्या तो मुख की लिखना है समुहों के बीच लोगों के बीच में लगातार वाताला आप करना वाटसप से आप क्या कर आप बात करते हैं किसी भी टॉपिक को आप रखा जाता है आप वीडियो भी भेशते हैं तो चित्र हो गया आप सौंग्स वगएर भी भेशते हैं गाने भी पहुचाते तो धनी हो गया हाना दूसरी उनलेखनी बात यह उपकरण ऐसे यंत्र हैं जिनके द्वारा सिक्षर विद्यारतियों के बीच बगेर अस्थान समय या दोनों के भौतिक बाधाओं के संप्रेशर संब्वए आप कहीं भी है टीचर कहीं भी है अगर कोई आपको इंफॉर्मेशन चाहिए है अपने सब्जेक्ट से रिडेटर तो आप उसके माध्यम से पूंच सकते हैं और वह आपको उसका रिप्लाई देंगे तो यह है आपके बेव 2.0 के जो उपकरण होते हैं उनकी मुख विसेश्था उपकरण कौन-कौन से होते हैं बताई चुके हैं आपका गेश कहें वाटसाप है मेसेंजर है इमेल बहुत्सारी चीज Pres segunda अब आपको बताना तो रिप्लाईज कि इसटोरेज बाइज आउट्प्पट रिवायूरीय अप कह सकते हैं प्रिस्वरेजा टेवाइज और सब्सक्राइज मीमरियम कहते हैं तो यह क्या है uh यह आपका multiple choice में questions आ सकता है दो questions इससे बन जाते हैं पहला आपका computer के कितने अंग है यह पूछ के कह देगा इनको explain कर यह उधारन सही समझाईए यानि input device क्या है CPU output device क्या है इनके आपका example पूछ सकता है या फिर यह computer के जो अंग है निनलकित में से कौन-कौन से है और option में इन चाहूंगे कि इन में से अलग भी question पूछ सकता है CPU का full form पूछ सकता है ठीक है ना और जो input device है question देगा निनलकित में से कौन output device है और आपको उसमें से सलेक्ट करना होगा तो मैं इस सोच नहीं कि एक मैं आपके लिए वीडियो लेकिया हूं जिसमें मैं आपको CPU, storage device, input device और output device के वारे में बताओं ठीक है आप comments कर जिएगा या आप कहेंगे तो मैं वीडियो बना दूंगे आकलन वा ICT उपकरण क्या है अब आपको बताना है ठीक है ना तो देखिए आज कल विभी ने ICT उपकरण उपलब्द है जिनका उपयोग सिश्चन अधियां प्रक्रिया के दोरान तथा कक्षा कोर्समात के बाद भी विद्यार्थियों के निस्पादन के आकलन हिर किया ज सकता है ICT उपकरण सिक्षण अधियां प्रक्रिया यानि कि जैसे आप लैम में जो प्रेटिकल करते हैं कंप्यूटर में भी आपको प्रेटिकल जोने नहीं कराया जाते हैं बहुत सारी चीछे सिखाई जाती कंप्यूटर के माध्यम से ठीक है ना और विद्यार्थियों को कोर्स हो गया आप कोर्स समात के बाद विद्यार्थियों के निस्पादन आकलन है तो रिजल्ट बनता है तो किसके माध्यम से बनता है कंप्यूटर के माध्यम से बनता है उसी में से आपको बताया जाता है यह कोर्स समात के बाद का हो गया यह उपकरण प्रक्रिया आधार यानि जो निश्पादन विद्यार्थियों के निश्पादन के आकलन यानि एक्जाम देने के बाद जो आपके रिजट निकलते हैं इन दोनों पे आधारित होते हैं दोनों का आकलन किया जाता है ICT के अंतरगत है ठीक है ICT का एक उपकरण E-Portfolio को ले सकते हैं जो एक उपक जने आकलन है तो उप्योग में लाया जा सकता है अब कौन कौन से ICT उपकरण है जस्ट अभी हम बता के आ रहे हैं आनलाइन आनलाइन रियूब्रिक आनलाइन पियर एसेस्मेंट डिश्टल कांसेप मैपिंग बहुत सारे हैं आकलन में ICT उपकरणों के उप्योग के लाब जिन जिन उपकरणों के माध्यम से चीजे डाली जाए अत्वा संप्रिशित की जाए वे सभी से उत्रों में ICT जैसे इस वक्त मैं क्या कर रही हूं माउस माउस हुए ICT आता है है तो वह कंप्यूटर के बाहर लिकिन मैं उसका यूच कर रही हूं वर कहा अंदर हो रहा है यही input device होता है तो जब हम कंप्यूटर पर काम करते हैं तो किसी यंत्र के द्वारा अपने आकड़े तथा निर्देशन डालते हैं इन यंत्रों को input device कहा जाता है एक अच्छी input device के समय पर सही तथा उप्योगी आकड़े computer की main memory में प्रोसेशिंग के रिए डाले जाने चाह यह एक पारंपरिक typing machine की तरह होता है की वोड़ तो हम लोग जानते हैं इसमें function होते हैं पूरे की होती है कुछ commands होते हैं function keys होती है और जो इसमें कुल 101 101-104 key होती है यह थोड़ा सा याद रखेगा कि की वोड़ में कितनी key होती है तो 101-104 की बीच होती है ठीक है ना आकड यह कंप्यूटर में डालने के लिए keys का सही mail दवाना होता है बहुत सारे काव हम कीबोर्ड से करते हैं वर्नर जर्नली माउस से कर देते हैं computer keys के सभी मिलान से जुड़े हो electronic signal को समझता था उसके अंसार processing होती है यानि work करता है next mouse देख लेते माउस भी एक input device होता है जो हमार व्यक्तिकत computer के साथ प्रयोग किया जाता है छोटे से बाल पर घूमता है तथा इस पर दो यह तीन बटन होते हैं जब एक सपाट सर पर इसे चलाते हैं तो माउस की दिशा में screen माउस की गच्च से sensor करती है यानि जो work हम माउस पर करते हैं वो चीज computer पर दिखती है माउस के साथ सरकर बहुत तेजी से चलता है था उस दिशा में कार करने के लिए हमें अधिस तंतरता मिलती है फिर देखी scanner देख लेती है एक input उप करने और photocopy machine की तरह काम करता है कोई वी चीजा में scan करनी होती है computer में उससे में बाहर लेना होता है तो हम उससे कर सकते हैं किसी भी paper वाले matter को सिधे computer में आगे की कार रहत प्रोसे संप्रेशित किया तो scanner हो गया देखिए और भी बहुत सारी इंपूट डिवाइजर जैसे आप प्रिंटर ले लिए वह भी आता है आप ज्वाइश्टिक ले लिए जो गेम्स के होते है टूल्स यह आपके input device के अंतरगत आते सिश को पुड़े बिस्म को पहुचाया जाता है बेव आथरिंग जस्ट मैंने कहा था यानि जैसे आप ब्लॉग बनाते हैं एक ब्लॉग क्रिएट किया जाता है एक विफसाइट बनाई जाती है एक एपस बनाई जाता है खुद का परसनल और उस पे पुड़े मैसेज दि जाएगी यही होता है बेव आथरिंग अप्लिकेशन ओके इंपॉर्टन कोश्चन आपके लिए है तो फ्रेम सी वीडियो कैसा लगा जरूर बताईएगा और करना क्या है आपको पता है लाइक करिए वीडियो को और शेयर करिए और शेयर को सब्स्राइब नहीं किया है तो जाएगा